सॉरी गाइज, बीच में वीडियो जो है हमारी कट हो गई थी। तो जो क्वेश्चन नंबर 16 का जो हमारा आंसर आया वो three root nineteen upon nineteen आया, ठीक है। लेकिन आपकी जो बुक में दिया आंसर वो दिया है D equal to three upon root nineteen, तो आप इसको थ्री अपॉन नाइनटीन करके ही इसको कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 का मैं बता रहा हूँ कि इसका जो आंसर है वो D equal to three upon root nineteen ही आपकी बुक में दिया है। अब देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर 17। तो क्वेश्चन नंबर 17 आपके पास यहाँ पर गिवन है। यहाँ हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको रीअरेंज कर लेंगे। यहाँ पर देखो, क्योंकि one minus two I plus T minus two J plus three minus two T K यहाँ पर दिया है, यहाँ पर S plus one into I two S minus one into J minus two S plus one into K दे के रखा है। तो सिंपल सा हम क्या लॉजिक करेंगे इसमें, देखो क्या करेंगे। सबसे पहले लेंगे आर, मैंने इसको लिया one minus T into I plus T minus two into J plus three minus two T into K. अब इसकी मल्टीप्लिकेशन कर देंगे इसके साथ, तो ये आ जाएगा आपके पास I one I minus T I plus T J minus two J plus three K minus two T K. Clear है बात इतनी, ठीक है। अब यहाँ पर आप क्या करो, जो आई वाली टर्म्स है उसको एक तरफ कर लो, यानी कि आर वेक्टर आपके पास कितना आ जाएगा, यहाँ से मैं इस आई को अलग कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ देखो माइनस का टू जी टू जे अलग कर दिया और ये माइनस का थ्री के, सॉरी प्लस का थ्री के अलग कर दिया, ठीक है। और यहाँ पर ये जो टी है, देखो यहाँ भी टी है, यहाँ भी टी है और यहाँ भी टी है, तो टी को हम क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे, प्लस टी इंटू आपके पास आ जाएगा यहाँ से माइनस का आई, यहाँ पर आ जाएगा जे, ठीक है, यहाँ पर कितना आ जाएगा प्लस जे, और यहाँ पर कितना आ जाएगा माइनस का टू के, ठीक है। अब देखो ये जो फॉर्म बनी वो कुछ इस तरह से हमारी फॉर्म आ रही है, कौन सी आ रही है, ए प्लस लैम्डा बी, ठीक है, याद होगी आपको, ए प्लस लैम्डा बी हमारा ये बन रहा है। तो इसको दे देंगे इक्वेशन नंबर 1। अब बात करते हैं इसकी, तो आर वेक्टर इक्वल टू यहाँ से है seven plus one into I plus two S minus one into J minus two S plus one into K. यहाँ से क्या करेंगे आप, इजीली इसको निकाल लेंगे, ये कितना आ जाएगा आपके पास, S I plus one I plus two S J minus यहाँ से one J minus two S K plus one K. याद रखो कि हमने क्या किया, इसको मल्टीप्लाई करवाया, सिर्फ आई से इसको, जे से इसको और के से इसको। यहाँ पर आर वेक्टर कितना आ गया, यहाँ भी क्या करो आई और आई जे के को अलग कर लो, यहाँ से आई वेक्टर आ गया यूनिट वेक्टर प्लस सॉरी यहाँ से जे कितना है, माइनस का जे आ रहा है, ठीक है, और यहाँ से प्लस का के हमारे पास आ गया।
प्लस, ठीक है, प्लस लगाएंगे और अब एस को बाहर ले लो कॉमन, क्योंकि सब में एस है, यहाँ से आई और यहाँ पर प्लस का टू एस आ जाएगा, ठीक है, सॉरी प्लस का टू जे आ जाएगा और यहाँ से माइनस का टू के आ जाएगा। इतना क्लियर हो गया। तो इसको दे दो आप इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इस फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन से हम ए वन की वैल्यूज को निकाल सकते हैं। तो ए वन कितना आ गया फर्स्ट इक्वेशन से, ए वन आपके पास आ गया I minus two J plus three K, और ए टू आपका कहाँ से आ गया इस इक्वेशन से, ये कितना आ गया I minus J plus K. B one आपका ऊपर वाली वैल्यू से कितना आ गया, बी वन आ जाएगा आपके पास, टी को भूल जाओ, ये आ जाएगा आपके पास कितना I minus I plus J minus two K, और बी टू कितना आ गया यहाँ से I plus two J minus two K, ठीक है। नेक्स्ट काम हमारा क्या होता है, A two minus A one निकालना। तो A two minus A one कितना आ जाएगा इक्वल टू, यहाँ से इसको किया तो जीरो आ गया, इसको करेंगे तो जे, यानी कि जे बचा और ये आ गया माइनस का फोर के। अब निकाल लो B one into B two, तो B one into B two निकालना भी आसान है, I plus J, sorry I J K, यहाँ पर प्लस माइनस प्लस होगा, इसके कोफिशिएंट जो है माइनस वन है, प्लस वन है, माइनस टू है, यहाँ पर वन है, टू है और माइनस टू है, ठीक है। कितना आ जाएगा आपके पास है B one into B two कितना आ जाएगा, इक्वल टू आ जाएगा ये माइनस का दो प्लस चार आई, ठीक है, बीच में माइनस आएगा टू प्लस टू, ये तो आप जानते हैं ना कि इसको आई को हाइड किया तो टू वन ज़ा टू एंड टू टू ज़ा फोर करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर क्या आएगा, जे आएगा, ठीक है, जे प्लस माइनस का टू आया और माइनस का वन आया इंटू के। क्लियर है बात। तो ये आपके पास कितना आ गया, two I minus four J minus three K. अब हमारे पास फॉर्मूला क्या है, D equal to mod of A two minus A one A one into B one into B two upon mod of यानी कि magnitude of B one into B two, ठीक है, होल मैग्नीट्यूड। तो डी कितना आ गया आपके पास, A two minus A one किया हमने तो A two minus A one करने पे हमें मिला था जीरो वन और फोर, ठीक है। तो हम डायरेक्ट लिख देंगे वन माइनस फोर लिख देंगे, वन माइनस यहाँ पर वन और माइनस फोर लिख दो, ठीक है। और देखो जब भी ऐसी कंडीशन आए, ठीक है, जब ऐसी कंडीशन आ जाए तो हम क्या करते हैं, जीरो भी साथ में यानी कि जे और के की वैल्यू को साथ में रखेंगे, यानी कि जे वेक्टर रखेंगे और के फोर के वेक्टर रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर कितना आ जाएगा into B one into B two कितना है हमारा, Two i minus four j minus three k, ठीक है, two i minus four j minus three k, यहाँ से ये आ गया। और अपोन में क्या करेंगे, रूट कर देंगे इसका, टू टू ज़ा फोर प्लस फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस नाइन, ठीक है। और यहाँ पर देखो तो जे हमारे पास है लेकिन आई हमारे पास नहीं है, तो आई नहीं है इसलिए वो कैंसिल हो गया, यानी कि इसके बदले में जीरो आ जाएगा, ठीक है। ये तो हमारा ख़त्म हो गया। बात करते हैं इसकी, तो ये आ जाएगा आपके पास मल्टीप्लाई करके माइनस का फोर आएगा और माइनस का फोर आएगा प्लस का ट्वेल्व आएगा, ठीक है, प्लस ट्वेल्व आएगा, अपोन में कितना आ जाएगा ये, यहाँ पर आ जाएगा बीस उनतीस, ठीक है, रूट ट्वेंटी नाइन। अब रूट ट्वेंटी नाइन आ गया, यहाँ पर देखो इसको माइनस किया आपके पास आया eight upon root twenty nine, यानी कि d की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, d equal to eight upon root twenty nine, और यही आपकी बुक में आंसर दे के रखा हुआ है, ठीक है। तो ये थी हमारी एक्सरसाइज 11.2। अब देखो जो इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक है, एग्जाम्पल इसके आप ट्राई करना, जो शॉर्टेज डिस्टेंस के जितने भी एग्जाम्पल हैं, ठीक है, ट्राई एग्जाम्पल्स, क्योंकि एग्जाम्पल भी कई बार एग्जाम में सिक्स मार्क्स का ये पूछ लेते हैं, ठीक है। तो जितने भी ये शॉर्टेज डिस्टेंस के क्वेश्चन को ध्यान से करना है। इस बार जो है एग्जाम में जैसे कि बात करें मार्च 2020 की, तो उसमें ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, तो इसको ध्यान से करना। अ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.